हलो स्टूडेंट्स मैं हूँ अभिशिक शर्मा एलन करियन इस्टिट्यूट से जैसे कि आप सभी जानते हैं पिछले 33 वर्षों में एलन ने इस देश को कई एंजिनियर्स और डॉक्टर्स दिये हैं और आज उसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए एलन आप सभी के लिए लाया है एलन डिजिटल एक ऐसा प्लाटफॉर्म जहां पर एलन की बेस्ट अकेडमिक टीम आपसे मिलेगी आपके साथ रहेगी आपके मोबाइल और लैप्टॉप स्क्रीन पर तो आईए देखते हैं क आप जब फर्स्ट टाइम स्क्रीन पर आ रहे हैं तो आपको फर्स्ट टाइम जनरेट पासवर्ट पर जाना होगा जैसे ही आप यहां क्लेक करेंगे तो आपके सामने यह पेज ओपन होगा फर्स्ट अफॉल आपका आपका अप्लिकेशन नंबर जो आलन का ऑफिशिल फॉ आपके जो credentials हैं आपके mobile नंबर और आपके email पर आपको share कर दी जाएंगे उसके बाद back to login पर आपको आना होगा जैसे ही आप back to login पर click करेंगे आपके सामने यह screen सामने होगी आपके जो credentials आपको mobile और email पर receive हुए हैं आप यहां उन्हें फिल करेंगे उसी के बाद नीचे आपकी जो भी recent downloads और साथ-साथ notices होंगे वह यहां शो करेंगे और left side पे आपको जो पैनल दिख रहा है वहां आपके सारे heads में हैं तो एक एक करके हम सब heads पे आते हैं first of all आप देख पा रहे होंगे आपका personal details आप जैसे इसके अंदर जाएंगे आपकी जो भी personal details हैं वह यहा classroom में आते हैं आपको यह screen show हो जाएगा digital classroom में आपके जो lectures है pre-recorded digital format में वह आपको available रहेंगे वह कुछ stipulated time के लिए आपको मिलेंगे as per your timetable यहां हम एक class को view करते हैं इस class को view करते ही आपको automatically जो first module है वो play हो जाएगा और इसके बाद जैसे ही आपका यह module complete होता है आप so and so continuation में second, third, जतने भी modules होते हैं वो view कर सकते हैं इसी के साथ-साथ आप full screen पर भी चाहें तो इसे view कर सकते हैं इस पर back करते हैं दन नीचे आप देख रहे होंगे digital class material यहां इस module और इस topic से relevant जो भी material है वो आपको PDF form में available मिलेगा इसी digital class material को आप यहां से PDF form में download भी कर सकते हैं यही जो study material है यही आपको digital class material जो अगला head है उसके अंधर भी देखने को मिल सकता है वो इस form में आपको देखने को मिलेगा और आप यहां पर इसे download कर सकते हैं जैसे ही आप topic wise जाते हैं modules wise जाते हैं तो आपको यहां PDF form में उनकी topics दिख जाएंगे अगला head है digital examination hall जैसे ही हम इसके अंदर जाते हैं आपके जो भी recently attempted examination है साथ ही साथ जो आपका अगला exam है वो यहां आपको show हो जाएगा आप attempt exam paper पर जाके इसको attempt कर सकते हैं अगला जो head है वो है live webinar लाइव webinar में जो भी एलन की open sessions होंगे वो आपको देखने को मिलेंगे जैसे कि आप सामने screen पर देख सकते हैं एंटर करते ही आपको class join करना है and you are good to go आप जब class attend कर लेते हैं तो आपको exit करना है तो अगेन हम dashboard पर आ जाएंगे, dashboard पर आने के बाद हमारा जो next head है वो है live class recording live class recording में आपका वही sessions जो live हुए थे वो recorded format में कुछ time के लिए available रहेगा आपके time table की according recording, यहां से आप view class में जाके उसको view कर सकते हैं and जो भी topic आपका miss हुआ था जिस भी time पर वहां आप directly जाके उसे view कर सकते हैं अगला जो हमारा head है वो है batch class schedule यहां आपके weekly basis पे जो भी classes schedule है वो यहां आपको show होंगी, हमारा next head है वो है regular exam calendar इस exam calendar में आपने जितने भी test दिये हैं साथ ही साथ जो आपके upcoming test schedule है वो यहां show होंगे इसके बाद test performance analysis पे हम जाते हैं जैसे यह आप tab open करते हैं आपको detailed analysis आपके test में जो आपने appear किये हैं उसमें आपकी जो marking हुई है basis पे आपके जो subjects हैं उनके basis पे आपको यहां show होगा साथ ही साथ इसका detailed analysis आप यहां पर जाके check कर सकते हैं यहां आपको subject wise आपकी ranking है साथ ही साथ जो भी detailed इसका analysis है वो आप हर तरह से graphical form पर यहां पर देख सकते हैं यहां नीचे यह दो tabs आपको देखेंगे view paper question solution और साथ ही साथ view answer की इन दोनों tabs के तुरू आप solution plus answer की यहां पर देख सकते हैं अगला जो हमारा head है वो है performance report performance report के बाद अगला जो हमारा head है वो है exercise and races जैसे ही आप इसमें आते हैं आपको अपना race exercise select करना है subject select करना है और साथ ही में जो भी उस related आपकी exercises होंगी वो यहां आपको show करेंगी आप उसको view कर सकते हैं आप उसको download कर सकते हैं जो next हमारा head है वो है notice board जैसे की नाम के साथ clear है notice board में आपके जो भी important notifications होंगे वो यहां आपको show करेंगे अगला जो हमारा head है वो है downloads जैसे ही हम downloads में जाते हैं जो भी आपके sample download sample papers या जो भी आपके exercises इसमें available है वो आप यहां से download कर सकते हैं वो सारे messages आपको यहां पर show करेंगे ताकि कोई भी message आपका miss ना हो जो left side पर आपको navigation panel दिख रहा है वो हमने complete कर लिया है सारे heads हमने cover up कर लिया है इसके बाद हम आते हैं जहां हमारा नाम लिखा हुआ है student का नाम वहां पर mention होगा इसके साथ में आपको एक drop down का arrow देखेगा वहां आप जैसी क्लिक करेंगे तो आपको my profile और change password का option देखेगा आप यहां से अपना password कर दो कर दो